न्यू महिंद्रा स्कॉर्पियो थार और X U V seven double zero की सफलता के बाद अब मार्केट में महिंद्रा स्कॉर्पियो के न्यू जनरेशन मॉडल को भी लॉन्च किया जाएगा। ये कार मौजूदा मॉडल के मुकाबले नई स्कॉर्पियो 2022 ज़्यादा बड़ी और प्रीमियम कार साबित होगी। इस कार में सिक्स और सेवन सीटर कॉन्फ़िगरेशन के ऑप्शन भी मिलेंगे। न्यू स्कॉर्पियो में 2.0 लीटर टर्बो पेट्रोल और 2.2 लीटर टर्बो डीजल इंजन का ऑप्शन दिया जाएगा। इस इंजन के साथ सिक्स स्पीड मैनुअल और six speed torque converter automatic gearbox का ऑप्शन मिलेगा। न्यू मारुति अल्टो 2022 2022 में मारुति की अल्टो कार का न्यू जनरेशन मॉडल मार्केट में लॉन्च किया जाएगा। ये कार जिस पे एस्प्रेसो और सिलेरियो का न्यू जनरेशन मॉडल भी तैयार किया जा चुका है। लेटेस्ट रिपोर्ट की माने तो ये कार 2022 के दीपावली अवसर पर लॉन्च की जा सकती है। काफ़ी बार न्यू जनरेशन मारुति अल्टो को टेस्टिंग के दौरान सपोर्ट किया गया है। अल्टो के मौजूदा मॉडल के मुकाबले इसका न्यू जनरेशन मॉडल साइज बड़ा होगा, जहां ये पहले से लंबी, चौड़ी और ऊंची नजर आएगी। न्यू अल्टो को हार्टेक्ट प्लेटफॉर्म पर तैयार किया जाएगा। इस कार में टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम के साथ कनेक्टिविटी ऑप्शन दिए जाएंगे। कुछ रिपोर्ट्स की माने तो कंपनी इसमें सेलेरियो वाला 1.0 लीटर के टेन सी इंजन दे सकती है। वहीं कंपनी इसमें अल्टो का सीएनजी मॉडल भी मार्केट में उतारेगी। Honda City hybrid Honda City 2022 के आखिर तक होंडा सिटी सेडान के हाइब्रिड वर्जन को इंडियन मार्केट में उतारेगी। जहां काफ़ी कार मेकर्स इलेक्ट्रिक और सीएनजी व्हीकल कार तैयार करने में जुटे हैं, तो होंडा अपनी सिटी सेडान का फ्यूल इफिशिएंट मॉडल तैयार करके मार्केट में अपने शेयर बढ़ाना चाहती है। वहीं बताया गया है कि सिटी हाइब्रिड 27 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज अवेलेबल करवाएगी, जिससे ये इंडिया की सबसे फ्यूल इफिशिएंट कार साबित होगी।